क्या आपकी इम्म्यूनिटी कमजोर है? क्या आपकबज़ और योन संबंदी समस्याओं से परिशान है? तो आपकी इन परिशानियों का हल एक छोटे से खाने के आइटम में हैं. ये है काला च्वारा. काला च्वारा भले ही छोटा है लेकिन इसके फाइदे बहुत बड़े हैं. नमस्कार, मेरा नाम है आदित्य चौहान और मेरा मकसद है आपको स्वस्त रखना ताकि आपके चेहरे पर हमेशा बनी रहे मुस्कार. साथियो, इस रिपोर्ट में आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आखिर काला च्वारा कैसे हमारे लिए लाबकारी है? कैसे ये पेट की कई बीमारियों में राम बान है? इस रिपोर्ट को आप देखेंगे तो यकीनी तोर पर आपको कई एहम जानकारिया मिलेगी. इस ऐसे में सर्दियों में डाइट में हमें ऐसी चीजों को जरूर शामिल करना चाहिये जो हमारे शरीर को गर्म रखने के साथ साथ हमारी शरीर को ताकत भी दे। सर्दियों में छ्ष्वारे का सेवन शरीर के लिए बहुत फाइदे मन दोता है ये शरीर को गर्म रखने के साथ साथ शरीर की इम्म्यूनिटी को भी बढ़ाता है छ्ष्वारे में भरपूर मात्रा में केलशियम, फाइबर, जिंक, आईरन और विटमिन सी पाई जाते हैं वहीं पुरुशों के लिए छ्ष्वारा किसी वरदान से कम नहीं है छ्ष्वारा पुरुशों की शरीरिक कमजोरी दूर करने के साथ साथ स्टैमिना बढ़ाने में भी मदद करता है दोस्तो काले छ्ष्वारे खाने से क्या लाब मिलते हैं अब इसे भी समझे दोस्तो काले च्वारे शरीर की कमजोरी को दूर करने में काफी मददकार होते हैं अगर आप ठका ठका मैसूस करते हैं तो आप कमजोरी के शिकार हो रही हैं ऐसे में कमजोरी को दूर करना बहुत सरूरी हो जाता है और उसके लिए काले च्वारे सबसे बेस्ट आप्शन है क्योंकि काले च्वारे में केलशियम, फाइवर, आईरन, मेगनीशियम इस तरीके के बहुत ही इंपॉर्टन नूट्रियंट्स शामिल है जो शरीर की कमजोरी को दूर करने में बेहद असरदार है साथी च्वारे आपको हेल्दी रखने में भी बहुत-बहुत-बहुत मदद करते हैं अगर आप शरीर की कमजोरी को दूर करना चाहते हैं तो आप रोजाना काले च्वारे का शेवन शुरू कर दीजिए साथियों, सर्दियों के मौसम में इम्म्यूटी मजबूद होना बेहद जरूरी है अगर आपकी इम्म्यूटी कमजोर है तो यकीनन आप कई संक्रमणों के शिकार हो सकते हैं इम्यून सिस्टम मजबूद करने के लिए काले च्वारे का सेवन करना चाहिए काले च्वारे के एंटी ऑक्सिडेंट गुन, फाइबर, आइरन जैसे न्यूट्रिन्स बोडी को गरम रखते हैं, गरमार देते हैं जो की इम्म्यूनिटी मजबूद करने में बेहद असरदार है काले च्वारे आपकी इम्म्यूनिटी को बूस्ट करके आपको संक्रमन से बहुत दूर ले जाता है साथियो, अब मैं सर्दियों में काले च्वारे खाने का अगला फाइदा बताता हूं, बड़े ध्यान से सुनना अगर आप पेट की समस्या से परिशान है, मसलन कब्ज होता है आपको, तो आपके लिए काले च्वारे बेस्ट ऑप्शन है, कब्ज से निजात पाने का और इसका सेवन दूद में उबाल कर किया जाए, तो इसके फाइदे डबल, दोगने हो जाते है क्योंकि काले च्वारे में भरपूर मात्रा में फाइबर पाए जाता है, जो पेट को लंबे समय तक हेल्दी रखता है जो बोड़ी बनाने के साथ साथ आपके वजन बढ़ाने में भी काफी असरदार होता है अगर आप अपनी बोड़ी को परफेक्ट शेप देना चाहते हैं, तो काले च्वारे को अपनी डाइट में जरूर जरूर और जरूर शामिल करें साथियों, अगर आप रोजन अपनी डाइट में काले च्वारे का सेवन कर रहे हैं, तो इससे आपकी हडिया भी मजबूत रहती हैं अगर आपकी हडिया कम्जोर हो जाती हैं, तो आप ऐस्टेोपाइरसिस के हिकार हो सकते हैं हड़ीों को मजबूत करने में कालेच्वार बेहद असरदार है क्योंकि इसमें केलशियम जो है भरपूर मात्रा में पाए गाता है कालेच्वार हड़ीों को मजबूत करके शरीर को healthy और fit रखता है अगर आप रोजाना कालेच्वारे काे सेवन करते हैं को कम समय में हड़ियों के दर्ज से छुटका रहा मिल जाएगा साथियों अगर आप अपने दूबले पन से परिशान हैं और वजन बढ़ाने के लिए हर टिप्स अपना चुके हैं तो एक बार काले च्वारे का भी सेवन करके देख लीजिए यह आपकी मसल्स को मजबूत बन आता है यानि आपके शरीर में अच्छा खासा वजन लेके आता है साथियों पुर्शों के लिए भी काला च्वारा एक तरीके से रामबाण है इसके रोजाना सेवन से जो योन संबंदी समस्यां हैं आपकी उनसे आपको छुटकारा मिलेगा आप बिस्तर पर लो फील नहीं करेंगे क्योंकि च्वारे में फाइवर एंटी ऑक्सिदेंट गुण होते हैं और यह जो गुण है यह योन किशमता को बढ़ाने में काफी मददकार होते हैं अगर आप काले च्वारे को दूद में भिको कर खाएंगे तो इससे आपको और भी ज्यादा फाइदा होगा यह झाले च्वारे को खनीजो का पावर हाउस भी कहा जाता है। साथियों इस रिपोर्ट में आप देख चुके हैं कि काले च्वारे के एक नहीं बलकी कई असरदार फाइदे हैं। अगर आप इन में से किसी भी समस्या से परेशान हैं जो हमने इस रिपोर्ट में बताई तो आप बिना डरे काले च्वारों का सेवन करना शुरू करतीजिए, यह बहुत ही नैचुरल है, इसके रोजानावा सेवन से आपको बहुत फायदे मिलेंगे, दोस्तों अगर यह जानकारी यह रिपोर्ट आपको अच्छी लगी हो, तो आप लाइक जरूर करें, कॉमेंट करें और इसे शेयर भी करें ताकि यह जानकारी जादा जादा लोगों तक पहुंच सुके, इसके अलावा इस तरीके के वीडियो सबसे पहले पाने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार.